Hello and welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आम जनता के लिए लोकल ट्रेन आज से हो रही है शुरू, यानी 11 नवंबर 2020 से। लंबे समय के बाद लगभग सात महीने का समय बीत चुका है और फाइनली अब जाके लोकल ट्रेन आम जनता के लिए शुरू हो रही है। तो जानेंगे इस वीडियो के अंदर समय सीमा क्या है, कौन से समय सीमा के अंदर आपको सफ़र करना है। अगर आप उस समय सीमा के बाहर पकड़े गए, यानी कि जो निर्धारित समय है उसके अंदर आप सफ़र किए तो ठीक है, अगर उसके अलग आपने जो है सफ़र करने की कोशिश भी की या पकड़े गए तो आपके ऊपर अच्छा खासा जुर्माना लगने वाला है, साथ ही आपको पाँच साल तक की सज़ा भी हो सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले टॉपिक को। जी हाँ, तो जैसा कि आप देख सकते हैं Covid nineteen local train services resume in West Bengal after seven months. सात महीनों के बाद लोकल ट्रेन शुरू हुई कहां पर? पश्चिम बंगाल में। तो आज से जो है वहां पे लोकल ट्रेन स्टार्ट हो रही है। मुंबई के बारे में भी बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो suburban train services resumed in West Bengal on November 11 after more than seven months, which authorities maintaining a strict vehicle and passenger largely adhering to the COVID-19 protocol. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नवंबर 11 तारीख का समय आज दिया है। जी हाँ, यानी आज से आम जनता लोकल ट्रेनों में सफ़र कर सकेगी। लॉकडाउन पूरी तरह से जो है वेस्ट बंगाल में समाप्त हो चुका है। जी हाँ, क्योंकि आम जनता के लिए लोकल ट्रेनें खोलना यानी कि पूरी तरह से काम धंधे जो है सुचारू रूप से चालू हो जाएंगे। अब बात कर लेते हैं दूसरी सबसे बड़ी खबर की तरफ। क्या मुंबई में, जी हाँ, मुंबई के लिए लोकल ट्रेनें आखिर क्यों इतनी लेट हो रही हैं, क्यों अभी तक शुरू नहीं की गई? सोशल मीडिया पे आपने कई जगह पे जो है देखा होगा, ट्विटर हैंडल्स के नीचे काफ़ी जगह पे जो है बताया जा रहा है कि पीयूष गोयल बंगाल के हैं, इसलिए वो जो है बंगाल में पहले लोकल ट्रेनें स्टार्ट करें, मुंबई में लोकल ट्रेनें स्टार्ट नहीं कर रहे। इन तमाम चीज़ों को जो है कई तरह की जो है तीखी प्रतिक्रिया लोगों के द्वारा देखने को मिली, लेकिन सच्चाई कुछ और है दोस्तों। जी हाँ, सच्चाई ये है कि मुंबई में टोटल जो पैसेंजर्स हैं वो हैं 80 लाख, और 80 लाख पैसेंजर 3200 ट्रेन, ये आंकड़ा मैंने आपको कई बार बता दिया हूँ। जी हाँ, 3200 ट्रेन में 80 लाख लोग सफ़र करते थे, एक ट्रेन में 2500 से ज़्यादा लोग सफ़र करते हैं, जबकि सीटें होती हैं 1200, और इस सिचुएशन में यानी पैनेडिक सिचुएशन में सिर्फ 700 लोग ही सफ़र कर पाएंगे। तो यहाँ पे जो कुल आंकड़े मिलते हैं, अगर सब कुछ आम जनता के लिए खोल भी दिया जाए लोकल ट्रेनों में, तो भी सिर्फ 24 लाख से लेके ज़्यादा लोग सफ़र नहीं कर सकते। तो यानी फिर भी एक तिहाई से भी नहीं, जी हाँ दोस्तों, बचे रहेंगे, यानी कि पूरी तरह से लगभग 60 लाख लोग जो है बैठे रहेंगे घरों में, क्योंकि उनको जो है मौका ही नहीं मिलेगा। ये कंडीशंस को और इस जो है मार्जिन को कम करने के लिए सरकार एक रणनीति बना रही है, जिसे हम कहते हैं वर्गीकरण। वर्गीकरण का मतलब ये होता है आसान शब्दों में कि वो जो है डिसाइड करेंगे कौन-कौन से लोगों को पहले जो है सफ़र करने दिया जाएगा लोकल ट्रेनों में। आम जनता में भी जी हाँ, आम जनता में ही जो है ये चुनाव किया जा रहा है, वर्गीकरण किया जा रहा है कि पहले ये सेक्टर के लोग जो है काम पर जाएंगे, 24 लाख लोग ये लोग होंगे और उसके बाद जो बाकी के होंगे वो 1 दिसंबर से स्टार्ट करेंगे और इस तरह से जो है पूरी तरह से लोकल ट्रेनें स्टार्ट होंगी। तो ये जो है स्टेप बाय स्टेप है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। Eastern Railway is operating 413 suburban train in Sealdah division and 202 Howrah division from November 11। तो यहाँ पे बंगाल की बात बता रहा है कि 413 ट्रेन जो है ईस्टर्न रेलवे चला रही है सीलदाह डिवीजन से और 202 ट्रेनें हावड़ा डिवीजन से चलाई जाएंगी। तो यहाँ पे अगर कुल मिला लिया जाए ट्रेनों की संख्या तो 413 प्लस 202 तो यहाँ पे हो जाते हैं 600 के 15। जी हाँ, 615 टोटल है, जबकि महाराष्ट्र में यानी मुंबई में ऑलरेडी 2200 से ज़्यादा लोकल ट्रेनें चलाई जा रही हैं। तो आप, आप आंकड़े देख सकते हैं कहाँ 615 और कहाँ 2200 ट्रेनें। तो ये कहीं ना कहीं जो फासला है वो मुंबई में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, पैसेंजर की संख्या ज़्यादा है, लोगों की संख्या ज़्यादा है, यहाँ पर कोरोना वायरस का संक्रमण भी बहुत ज़्यादा है। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए मुंबई में लोकल ट्रेनों को खोलने में थोड़ा देरी लग रही है, लेकिन पूरी तरह से जी हाँ, getting Mumbai to move again, जी हाँ, पूरी तरह से मुंबई जो है एक बार फिर से मिशन बिगन के तहत जो है शुरुआत कर चुकी है और धीरे धीरे ही सही लेकिन पूरी तरह से व्यवस्था कर दी गई है सरकार के द्वारा जो है ये पुष्टि कर दी गई है कि मुंबई में लोकल ट्रेनें दिवाली के बाद जल्द ही खोल दी जाएंगी ताकि सभी लोग सफ़र कर सकें। और उसके लिए जो एसओपी है, गाइडलाइंस है, जो सैनिटाइजेशन का प्रक्रिया है, पूरे प्लेटफॉर्म्स को जो है सैनिटाइज किया जाएगा, पर डे किया जाएगा। साथ ही लोकल ट्रेनों को जो है प्रतिदिन सफ़र के बाद सैनिटाइज किया जाएगा ताकि नया दिन नया शुरुआत हो। तो इस प्रकार जो है सारी सुविधाएं जो है मिलने वाली है। और 15 नवंबर से जो है कयास लगाए जा रहे हैं, मुख्यमंत्री के बयान के बाद भी जो है इसकी पुष्टि कर दी गई है कि 15 नवंबर तक आप सभी के लिए, आम जनता के लिए लोकल ट्रेनें खोल दी जाएंगी मुंबई में। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।